Hey guys, welcome to Amazing CB, I am Chandbhushan. तो क्या होगा यदि हम बैटरी के कनेक्शन को गलत कर दें? हमारे घरों में चलने वाले कोई भी डिवाइसेज हों, यदि हम जो बैटरी से ऑपरेट हो रहे हैं, यदि हम बैटरी के वायर को गलत लगा देते हैं तो या तो वो डिवाइस बर्न हो जाती है या फिर वर्क नहीं करती। सेम दो ही कंडीशन सामने आते हैं। तो इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए आज हमारे पास एक नया गैजेट है, आपको दिखाने वाले हैं कि हम उस गैजेट के माध्यम से बैटरी के पोलैरिटी को भूल जाइए, कौन सा पॉजिटिव है कौन निगेटिव, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। पॉजिटिव का वायर आप निगेटिव पर दे दीजिए, निगेटिव का पॉजिटिव पर, आपका जो भी डिवाइसेज है वो hundred and one hundred and ten percent उसको वर्क करना ही है। चलिए दिखाते हैं आपको गैजेट कौन सा है। लेकिन सबसे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल कर लें, साथ में शेयर करते रहें और बेल का आइकन पुश करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको प्रॉपरली मिलती जाए।
Subscribe को Like.
तो ठीक है, अपने वीडियो पर आगे बढ़ते हैं और दिखाते हैं वो गैजेट कौन सा है आपको। ये देखें, ये रहा डायोड, फोर डायोड। इसी के माध्यम से हम इस गैजेट को बनाने वाले हैं। तो बेसिकली करेंगे क्या, इसमें हम एक रेक्टिफायर बनाएंगे जो कि Bridge rectifier होता है। तो सिंपल से कनेक्शन को देख लीजिए, इन दोनों डायोड्स के निगेटिव टर्मिनल को आपस में जोड़ देंगे और बचे हुए दो डायोड्स को इनके पॉजिटिव टर्मिनल्स आपस में जोड़ देंगे। अब ये जो वन, टू और थ्री एंड फोर पॉइंट बचे हुए हैं, इनको इस प्रकार जोड़ेंगे कि एक का पॉजिटिव दूसरे का निगेटिव आपस में आ जाए। ये देखिए, Bridge rectifier बन के रेडी है। अभी इसी पे हम कनेक्शन कर आगे की डिवाइस को चला के देखने वाले हैं कि कौन सा पॉजिटिव कौन सा निगेटिव या फिर मिक्स कैसे चलता है, क्या होता है। बने रहिए वीडियो पे, थोड़ा भी स्किप नहीं करिएगा, नहीं समझ में नहीं आने वाला। तो अपने सोल्डर के माध्यम से कुछ वायर को जोड़ लेंगे। ये रहा वायर, कटर की सहायता से थोड़ा सा छील लेंगे इसको, इसके पीवीसी को हटा लेंगे।
ये जो वायर है इसको हम जोड़ देते हैं इसके बैटरी वाले पॉइंट पे, चूँकि ये Bridge rectifier होता है, एसी को डीसी में कन्वर्ट करने का कार्य करता है। तो इसमें जहाँ पे डीसी आने वाली है वहाँ पे हम इसके पॉजिटिव नेगेटिव को प्रॉपरली जोड़ेंगे। चलिए वायर ना जोड़ के सीधे ही जो device चलाना है उसको जोड़ देते हैं। अभी अपने पास एक लाइट है, ये रहा, जो कि है 12 वोल्ट डीसी पे ऑपरेट होती है। स्पेसिफिकेशन आप भी देख लीजिए, 15 वाट का है। अभी स्टार्ट करते हैं, इसको डायरेक्ट ही जोड़ देते हैं अपने Bridge rectifier पे। सोल्डर के माध्यम से धीरे धीरे हम इसको जोड़ के अपने कनेक्शन को रेडी कर लेंगे। दोस्तों ये जो Bridge rectifier होता है, जो डायोड के थ्रू बनाया जाता है, इसमें जो निगेटिव टू निगेटिव दो डायोड आपस में आपस में जुड़े हुए हैं, ये हमारा पॉजिटिव सिरा होता है। तो यहाँ पे हम पॉजिटिव वायर को जोड़ देंगे और जहाँ पे डायोड का जो पॉजिटिव टू पॉजिटिव दो डायोड जुड़े हुए हैं दोनों का सिरा, वो हमारा निगेटिव पॉइंट होता है। तो वहाँ पे हम निगेटिव वायर को जोड़ देंगे। अभी बचता है मेरे बैटरी का वायर। जहाँ पे Bridge rectifier में हम लोग एसी का वायर जोड़ते हैं ट्रांसफार्मर का, वहीं पे हम लोग जोड़ेंगे बैटरी के लिए वायर। तो ये रहा बैटरी का वायर, हमने इस पे जोड़ दिया। और ये रही हमारी 12 वोल्ट की बैटरी। अभी आपको दिख भी रहा होगा इसका पॉजिटिव और निगेटिव टर्मिनल। अभी हम इस पे इस वायर को जोड़ने वाले हैं। ये देखिए, इसका ये रेड है, रेड को प्लस पे रखते हैं, इसको माइनस पे। ये देखिए, एलईडी हमारी जल रही है, ग्लो कर रही है। अभी हम इसको उल्टा भी लगा के देखने वाले हैं, यानी कि पलट के भी लगा के देखने वाले हैं, पॉजिटिव को निगेटिव पे, निगेटिव को पॉजिटिव पे। ये रहा, मेरी एलईडी प्रॉपर जल रही है, यानी कि इसमें पॉजिटिव और निगेटिव का कोई भी बाउंडेशन आपको नहीं देखने को मिलेगा। आइए इस एलईडी को हटा के डीसी का एक फ़ैन भी चला के देखते हैं।
ये डीसी का फ़ैन है, आप पहले भी हमारे वीडियो में देख चुके हैं। ये फ़ैन एक बीएलडीसी फ़ैन है। इसको यदि हम प्लस और माइनस कनेक्ट सही सही करते हैं तो ये फ़ैन बराबर चलता है। यदि हम इसको गलत कनेक्शन देते हैं तो ऑपरेट नहीं होने वाला। ये देख लीजिए। तो अभी इसके कनेक्शन को हम इस Bridge rectifier पे सही सही देंगे और उसके बाद ये बैटरी के वायर को गलत भी लगा के चेक करते हैं क्या ये प्रॉपरली चलता है। आइए पहले कनेक्शन कर लेते हैं। इस एलईडी के वायर को हम निकाल लेंगे और अभी ये रहा मेरे पास ये फ़ैन का वायर। हमने बताया था कि जो निगेटिव दो डायोड आपस में जुड़े हुए हैं वो हमारा पॉजिटिव सिरा होता है Bridge rectifier के केस में, और जो दो पॉजिटिव सिरे जुड़े हुए हैं डायोड के वो हमारा नेगेटिव पॉइंट होता है। तभी कनेक्शन कंप्लीट है। अभी हम डायरेक्ट ही आपको अपनी बैटरी से भी जोड़ के दिखाते हैं। ये रहा, पहले इसके कनेक्शन को सीधा सीधा लगाते हैं। ये हमारा पॉजिटिव वायर है, ये निगेटिव। फैन प्रॉपर चल रहा है। आपको इसके साउंड, इसके फैन के हवा की साउंड की आवाज़ भी आती होगी। अभी इसके कनेक्शन को हम गलत करके भी देख लेते हैं। ये रहा फैन हमारा दोनों कंडीशन में प्रॉपरली वर्क कर रहा है। दोस्तों, यदि आप Bridge rectifier को बनाना नहीं चाहते हैं, सोचते हैं डायरेक्ट ही परचेज कर लिया जाए, तो Bridge rectifier कई मॉडल के आते हैं, आपको हम दिखा भी सकते हैं। ये हमारे पास कुछ Bridge rectifier ऑलरेडी मार्केट से परचेज किए हुए हैं। एक है G B U eight zero six, देख लीजिए, इसमें पॉजिटिव निगेटिव लास्ट में किनारे पे दिया हुआ है, जो एसी का पॉइंट है वो बीच में दिया हुआ है। और एक और है के बी पी सी पचास दस, वानको कंपनी का है। इस पे पॉजिटिव का टर्मिनल शो किया गया है और एसी का शो किया गया है, जो कि डायगोनल पॉइंट पे इनके टर्मिनल्स होते हैं। जैसे कि ये हमारा पॉजिटिव सिरा यहाँ पे दिया गया है तो ये नेगेटिव सिरा होगा। और ये रहा Bridge rectifier जो डायोड का भी हमने आपको बना के दिखाया है। इस पे तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि जो दो पॉजिटिव आपस में जुड़े हुए हैं डायोड के, वो हमारा नेगेटिव पॉइंट है।
आई होप कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। ऐसे ही अमेजिंग वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।